स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने Home Science चैनल में। क्लास ग्यारह का पाठ नौ हम पढ़ रहे थे, हैं? और पाठ नौ में हम देखें कि बच्चों से संबंधित सभी प्रकार के चीज़ों को बताया जा रहा है, चाहे बच्चों का पूरक आहार बताया जाए, चाहे नवजात शिशु के बारे में बताया जाए, या फिर बच्चों से लेके उनके सभी अवस्थाओं के बारे में, पोषक तत्वों के बारे में जानकारी इस चैप्टर में दे रहा है। सो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर देखिएगा, एक दा एक दो बार देखेंगे क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। बच्चों की सभी अवस्थाओं के बारे में इसमें इसमें वर्णन किया गया है। तो आइए देखते हैं, पीछे थोड़ा सा देख लेते हैं कि क्या हम पढ़े। तो देखिए, पूरक भोजन देख लिए थे, पूरक भोजन, पूरक आहार के प्रकार देखे थे कि कितने प्रकार से वो विभाजित होते हैं, जिन्हें हमने तीन वर्गों में देखा था। पूरक आहार के दिशा के लिए दिशा निर्देश देखे थे और प्रतिरक्षण देखे थे, अर्थात वो आईसीएमआर द्वारा टीकाकरण देखे थे कि एक वर्ष तक के बच्चे को, जन्म से लेके एक वर्ष तक के बच्चे को कौन-कौन सी टीका लगती है तथा किस-किस महीने में लगता है, हैं। इसके साथ ही हमने बीसीजी, ओपीवी, डीपीटी का फुल फॉर्म देखा था तथा शिशुओं एवं छोटे बच्चों में स्वास्थ्य एवं पोषण संबंधी समस्याओं के बारे में देखा कि क्यों होता है ये समस्या और कैसे इसे इससे निपटा जा सकता है, ठीक है ना। तो मैं तो इस टाइप से पढ़ाती हूँ इसे, क्योंकि ये हमारा सब्जेक्ट ही ऐसा है कि Home Science है, ना कि केवल अपने तैयारी को लेके, वैकेंसी को लेके, बल्कि मैं इसमें थोड़ा बहुत अपने घरेलू वो के हिसाब में भी सिखाने की कोशिश करती हूँ कि किस प्रकार से बच्चों को सही poshak tatva दिया जाए और इन रोगों से, जैसे एनीमिया, डायरिया और हैजा, अतिसार, इन चीज़ों से, डिहाइड्रेशन, इन इन अनेक प्रकार के रोगों से हम बच्चों को बचा सकते हैं, जो कि क्या होते हैं, बच्चों के लिए घातक हो सकते हैं, ठीक है ना। इसमें गलगंड देखे थे और इसके अलावा अन्य चीज़ों को भी पढ़ें, जिसमें विद्यालय पूर्व बच्चे एक से छः वर्ष के बच्चों के लिए पोषण स्वास्थ्य के बारे में जाने, विद्यालय पूर्व पोषण से संबंधित आवश्यकताएं भी देखें, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से जानें। अब आज देखना है कि विद्यालय पूर्व बच्चों के लिए संतुलित भोजन की योजना बनाना, अर्थात वो योजना कैसे हमें बनानी चाहिए कि जो विद्यालय पूर्व के बच्चे हैं, अर्थात जो अभी विद्यालय नहीं जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं विद्यालय पूर्व बच्चों के लिए भोजन की योजना बनाना। विद्यालय पूर्व वाले सक्रिय बच्चों की ऊर्जा की आवश्यकता बड़ी महिलाओं की तुलना में अधिक होती है। बड़ी अर्थात देखिए, बड़ी महिलाओं की तुलना में यहाँ जो बच्चों के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है ना, वो इनकी ज़्यादा होती है।
इनकी आवश्यकता क्या होती है, ज़्यादा होती है। और किसकी अपेक्षा कह कह रहा है कि बड़ी आवश्यकताओं की बड़ी महिलाओं, अर्थात जो भी महिला है उनकी जितनी, उन्हें जितना ऊर्जा चाहिए ना उतना ही ऊर्जा किसे चाहिए, विद्यालय पूर्व बच्चों को चाहिए। जो बच्चे खेल कूद रहे हैं अर्थात विद्यालय नहीं अभी जा रहे हैं, है ना, तो किस चीज की आवश्यकता है, ऊर्जा की आवश्यकता है। आगे देखते हैं कि तुलना में अधिक होता है, इसीलिए हमें उनके कैलोरी की खपत का पता लगाने के लिए जरूरी नहीं है कि किंतु विकास किंतु विकास एवं सक्रिय सक्रियता के स्तर को ध्यान में रखते हुए यदि बच्चे को पौष्टिक एवं संतुलित भोजन नहीं दिया जाता है तो वह वयस्क अवस्था में तथा अपना अपनी पूर्ण अनुवांशिक क्षमताओं को प्राप्त नहीं कर सकता है। ठीक है ना। अगर बच्चे को अर्थात मान लीजिए कि बाल्यावस्था कब तक जाती है, ग्यारह वर्ष की जाती है, ग्यारह वर्ष के बाद बारह वर्ष आता है, तो बारह से अठारह वर्ष या फिर बीस इक्कीस जो भी लीजिए, ये आपका किशोरावस्था में चला जाता है, है ना। तो किशोरावस्था में जाता है, इसके बाद वयस्कावस्था आ जाता है। तो यही कुल मिला के कि आप किशोरावस्था तक लीजिए, किशोरावस्था तक ही जो आप बच्चों को अपने पौष्टिक तत्व देंगे, पोषण आहार देंगे, जिस जिस भी टाइप का पौष्टिक तत्व देंगे ना, फिर चाहे वो ऊर्जा हो के, खनिज लवण हो के, प्रोटीन हो के, जो भी हो के, जैसे देंगे उसी हिसाब से आपके बच्चे का ग्रोथ होगा। ठीक है, ग्रोथ होगा, उसी हिसाब से बच्चा बढ़ेगा। अर्थात जितना बच्चे जितने बच्चे का आयु है, बच्चा आयु के अनुसार उसका वेट और लंबाई दोनों बढ़ेगा यदि आप सही वे में पौष्टिक तत्व दे रही हैं। और बढ़ेगा तो वही एक किशोरावस्था के बाद जब वयस्क अवस्था में जाएगा ना, तो वह अपनी पूर्ण आनुवांशिक क्षमताओं को प्राप्त करेगा। और यहाँ पे क्या किया है कि प्राप्त नहीं करेगा। और क्यों नहीं करेगा, जब इन पोषक तत्वों का आप कि कब तक अठारह वर्ष तक बच्चों का ध्यान देके नहीं देखेंगे तो वो अपनी क्षमताओं को प्राप्त नहीं कर पाएगा, है, क्योंकि वो वो उस तरह से अपने शरीर को क्या विकास नहीं कर पाया। पोषक तत्वों से ही तो शरीर को विकास होने में क्षमता मिलती है, वृद्धि और विकास होती है, तो उसी चीज को कर सकती है। इससे स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ सकता है यदि बच्चों के भोजन में प्रोटीन, विटामिन विटामिन ए दिया है, आप सभी विटामिन को लीजिए, ये जरूरी थोड़ी ना है कि बस विटामिन ए को ही हम पोषक तत्वों में मेंशन करें, सभी विटामिन की विटामिन की अपने अपने जगह पे आवश्यकता है, हैं। तो देखिए विटामिन ए तथा लौह तत्व की कमी कमी हो तो बच्चे में क्रमशः कुपोषण, पीईएम अर्थात प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन होती है। देखिए यहाँ पे इसीलिए ऊर्जा की आवश्यकता क्यों कही जा रही है कि बड़ी महिलाओं की अपेक्षा, और क्यों भाई ये सोच के देखिए कि क्यों महिलाओं इतना ऊर्जा की, क्योंकि देखते हैं ना जो महिलाएं हैं वो सुबह से उठ जाती हैं, कार्य में लग जाती हैं। पीक लोड हम कहाँ किसके लिए सीखते हैं, महिलाओं के लिए ही तो सीखते हैं पीक लोड। महिलाओं के लिए तो देखा जाता है कि सुबह से उठी, झाड़ू पोछा की, नहाना धोना है, साफ सफाई है, फिर इधर बच्चों का टिफिन है, इनके लिए कपड़े तैयार करने हैं, इनका भोजन अलग है। घर में अगर बड़े पेरेंट्स हैं, बुजुर्ग हैं, तो उन उनको सुबह सुबह तो दवा चाय पानी चाहिए ही सुबह सुबह, तो वो उनको उधर दौड़ के देंगी। तो ये सब क्या है, पीक लोड। तो अर्थात कुल मिला के है कि वो दौड़ती हैं तो उन्हें कार्यभार के लिए उन्हें ऊर्जा की जरूरत होती है। अब उतना ही ऊर्जा बच्चों के लिए जरूरत होती है, क्योंकि बच्चे जब से बेड पर से उतर जाते हैं बस खेलना कूदना। छह वर्ष के बच्चे क्या बैठे रहेंगे? नहीं बैठे रहेंगे। और छह वर्ष के बच्चे को कहा जा रहा है कि विद्यालय पूर्व, विद्यालय पूर्व कितने का आपको मेंशन किया है आयु, जन जन्म से लेके छह वर्ष तक के बच्चे को रख रहा है, तो वो बच्चा बैठे रहेंगे, दौड़ेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, तो उसके लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। अब उसी को कहा जा रहा है कि प्रोटीन एनर्जी माल nutrition, प्रोटीन की कमी हो जाए, एनर्जी की कमी हो जाए, nutrition की कमी हो जाए, तो क्या होगा, बच्चे में कुपोषण होगा, है ना। तो इन चीजों का ध्यान दे, देना चाहिए। अगला देखते हैं, एक मिनट, प्रोटीन एनर्जी माल nutrition में और जीरो जीरो थैलेपमिया। अब जीरो थैलेपमिया का संबंध किससे कि यही जो विटामिन ए किया है, भाई एक विटामिन अगर मेंशन किया है तो उसी से संबंधित रोग बताएगा, ये तो बताएगा नहीं कि जो भी अन्य विटामिन बी की कमी है तो थायमीन की कमी हो जाएगी, विटामिन ई की कमी है तो सौंदर्य विटामिन की कमी हो जाएगी, ठीक है ना। तो ऐसे ये नहीं करेगा कि और चीजों का, विटामिन के की कमी है तो ब्लड क्लॉटिंग में सहायता नहीं मिलेगी, विटामिन सी की कमी है तो जिंजिवाइटिस रोग से ग्रसित होगा। तो इन चीजों को तो वो नहीं बता रहे, इसीलिए एक विटामिन को यहाँ पे मेंशन किया। खैर हमें सारे विटामिन लेना चाहिए, तो ए ए विटामिन को मेंशन किया है जिससे जीरो थैलेपमिया होता है। और ये क्या होता है, आँख संबंधित रोग है, है ना, आँख संबंधित क्या रोग है, विटामिन ए की कमी से होता है। तथा रक्त अल्पता, अब लौह तत्व की कमी को किससे दर्शाया है, लौह रक्त अल्पता जो कि क्या होता है, एनीमिया हो जाता है। जब आपके शरीर में रक्त तत्व की कमी हो जाएगी, लौह तत्व की, सॉरी लौह तत्व की कमी हो, हो जाएगी तो रक्त अल्पता होगा।
है तो उसी को हम एनीमिया कहते हैं। ये एनीमिया से ग्रस्त हो सकते हैं। आयोडीन युक्त नमक का सार्वभौमिक उपयोग आयोडीन की कमी से होने वाले विकारों को रोकने का सबसे सरल एवं सस्ता तरीका है। देखिए, आयोडीन की कमी तो होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जो बच्चे अभी ग्रोथ करते होते हैं ना, बढ़ते हैं ना, उनके बौद्धिक विकास के लिए ये बहुत ही जरूरी होता है। फिर चाहे माँ गर्भावस्था में भी इसका सही रूप से ध्यान दे, नहीं तो बच्चा क्या हो जाता है, बहुत कमजोर और उसकी वृद्धि विकास में बाधक बनती है। बच्चा जितने एज का होता है उतने एज का, एज के अकॉर्डिंग उसका हाइट नहीं बढ़ता है, वो उसका ग्रोथ बढ़ता ही नहीं है अगर आयोडीन की कमी रहे, हैं। और बच्चे की क्या बौद्धिक क्षमता भी कमजोर होगी। तो ये सब कमियां मिलती हैं आयोडीन के वजह से। अब देखते हैं अगला क्या मेंशन किया है कि विद्यालय पूर्व बच्चे के आहार में तीन पहलुओं, आहार में तीन पहलुओं पर जोर दिया जाना चाहिए। मेन इन तीनों को मतलब बताया कि लौह तत्वों की कमी ना हो, विटामिन ए की कमी ना हो और प्रोटीन की कमी ना हो। इन चीजों को दे तो बच्चा स्वस्थ रहेगा। खैर हमें हर चीज देना चाहिए, लेकिन इस पे मेन फोकस किया है, है ना, कि ये ना कम हो के। अब देखिए यहाँ पे क्या मेंशन किया है कि बच्चे के पोषणात्मक भोजन एवं खाने के अनुभव को व्यापक बनाने के लिए संरचना, स्वाद, गंध एवं रोगों में विविध, सॉरी रंगों में विविधता, ठीक है ना। आप कोई भी भोजन बना रही हैं, अब मान लीजिए आटे से हम क्या क्या चीजें बना लेते हैं, तरह तरह के पराठे बना लेते हैं, पूड़ियाँ हैं, सब्जी है, तंदूर रोटी है, जो भी है, उसी आटे से हमें मन किया तो समोसे भी बना लिए, उसी आटे से जो भी मन किया, ये देखते हैं ना मालपुए है, जो भी चीज हम आइटम बना लिए, तो एक आटे से ही हम कितने आइटम बना लेते हैं, बनाते हैं ना। तो उसमें क्या होना चाहिए, उसमें स्वाद का भी लेवल होना चाहिए, अर्थात टेस्ट। आप कोई भी भोजन बना रही हैं, उस भोजन में टेस्ट ही ना रहे तो कोई खाएगा? बच्चा तो क्या, कोई बड़ा भी नहीं खाएगा, है। गंध, अब इस टाइप से उस चीज को बनाइए कि देखिए इसमें हम रोटी सेकते हैं तो रोटी का भी तो स्मेल आता है ना, देखते हैं ना, उसका भी गंध आता है। तो उसी बात को कह रहा है कि खाने को इतना स्वादिष्ट बनाइए कि गंध युक्त हो के, अर्थात महक से भी क्या होता है, वो हमारे एंजाइम सक्रिय होते हैं और हमें खाने का मन करता है। देखते हैं ना, भूख और दोगुना हो जाता है अगर स्वादिष्ट होता है, बहुत सुंदर कहीं से खुशबू आती है, दावत वावत चलती है, कहीं से खुशबू आती है तो हमें भी मन करता है खाने के लिए। तो उसी चीज को यहाँ पे मेंशन किया है कि स्वाद, गंध और रंग में परिवर्तन। अब मान लीजिए मटर पनीर बना रहे हैं, उसे इतना भूनते गए, इतना भूनते गए कि वो काले रूप में हो गया, ठीक है ना, उसका कलर देखते हैं ना, उसका कैसा कलर होता है कि डार्क ऐसा मैरून टाइप में हो जाता है ना उसका कलर भूनते भूनते मसाले वसाले का।
भाई यूट्यूब में जरूर देखी होंगी कि जब तक हम मसाले को भूनते हैं कि जब तक वो तेल ना छोड़ देता है, जब तक ब्राउनिश नहीं आ जाता, तो उसी कलर को देखिए कि वो ब्राउन ब्राउन लगता है ना, उसमें ग्रीन, पता चले आप इतना भून दी कि वो काला हो जाए, सब्जी ही काला दिखाई दे, दाल बना दी, दाल पीले के जगह काला दिखाई दे, लाल दिखाई दे, तो कहीं किसी को खाने का मन करेगा? नहीं मन करेगा। और क्या होता है जब यही चीज खराब हो जाती है ना, आप सोच के देखिए, यहाँ पे मैं बताने की कोशिश करूँगी कि जो चीजें ये खराब हो जाती है ना, उसके स्वाद में परिवर्तन आ जाती है, उसके गंध में परिवर्तन आ जाती है। जो खाना, जो हम आलू गोभी टमाटर धनिया की पत्ती डाल के सब्जी बनाते हैं, देखिए कितनी सुंदर महक आती है, लेकिन वही एक दिन बाद अगर बासी हो जाती है तो उसमें से क्या वही गंध आती है? नहीं गंध आती है, उसके रंग में भी परिवर्तन हो जाता है, ठीक है ना। तो देखिए टाइम के बाद वो क्या होता है, इन चीजों में परिवर्तन भी होता है। क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है, है ना, कि टाइम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि इनके परिवर्तन, परिवर्तन भी हो जाता है, जो कि खराब होता है, खराब परिवर्तन दे सकता है, है ना, दे सक। लेकिन यदि, यदि हम खाने को इस प्रकार से बनाते हैं तो वो क्या हम, हमें और खाने के प्रति आकर्षित करेगा, है ना। इस तरह से आप भोजन बनाइए तो बच्चों को क्या होगा, और पोषणात्मक तत्व मिलेगा और, अ, वो काफी ठीक तरीके से उनकी लंबाई चौड़ाई क्या होगी, ग्रोथ करेगी, जो भी बच्चे जिस आयु में है। नेक्स्ट अगला देखते हैं, जटिल कार्बोहाइड्रेट, जटिल कार्बोहाइड्रेट्स, चर्बी रहित मांस, प्रोटीन तथा आवश्यक वसा के बीच संतुलन, मिठाई, आइसक्रीम, वसा से भरपूर फास्ट फूड तथा रिफाइंड आटे के उपयोग पर संयम, उपयोग पर क्या कहा जा रहा है कि संयम। क्या तुम्हें अब अध्याय तीन में पढ़े गए पांच खाद्य समूह याद हैं? अगर आप पढ़े होंगे तो आपको याद होगा, मैं तो यहाँ ना बताने वाली हूँ क्योंकि मैं, मैं अध्याय तीन में ही आपको सारा पढ़ा डाली हूँ, ठीक है ना। तभी तो मैं आहार पिरामिड बताती हूँ, फिर देखिए ना उसमें क्वेश्चन मैं डाल रखी हूँ ना, तो ये सब वहीं से मैं उठा के बनाई हूँ। अब इसे पढ़ा लिए तो यहाँ से क्वेश्चन लेके आऊंगी, ठीक है ना। लेकिन हाँ, क्वेश्चन उतना ही बन पाता है अगर हम डिटेल में पढ़ लेना और फिर उस, उसका प्रैक्टिस सेट देखें तो हमें और मजा आती है। ऐसा लगता है कि कितने जीके हमारे अंदर, मतलब कितने जीके, जीके के बारे में हमें ज्ञान प्राप्त है कि हाँ हमारे विषय में क्या-क्या चीजें हैं, ठीक है ना। तो ये देखिए सीधे मेंशन किया है कि तीन में पढ़े गए पांच खाद्य समूह याद है, जो कि किसके द्वारा दिया है, देखिए आईसीएमआर द्वारा, है ना। तो वहां डिटेल में जाके पढ़िए। ये देखिए क्वेश्चन पूछ लेता है यहीं से। आईसीएमआर द्वारा सुझाव गए पाँच खाद्य वर्गों में से हम निर्धारित पोषक तत्वों की मात्रा के अनुसार संतुलित भोजन संतुलित भोजन की योजना से बना सकते हैं। दैनिक जीवन आहारों की आयोजन करते समय हम खाद्य समूहों के खाद्य पदार्थों का चयन किया जाना चाहिए। आयोजना को अधिक अधिकाधिक सुविधाजनक बनाने के लिए आईसीएमआर ने विभिन्न आयु वर्गों के विभिन्न आयु वर्गों के वर्गों के लिए आहारों का सुझाव दिया। अर्थात विभिन्न आयु भाई बच्चा छह माह के बाद से दस माह तक है, बारह माह तक है, एक वर्ष तक है तो उसका आयु वर्ग अलग है, उसके खाने का इतनी अलग है। तो इन चीज़ों को तो हमने ये मेंशन कर रखे हैं, हम देख लिए हैं इसका भी क्लास। विद्यालय पूर्व बच्चे के संतुलित आहार में शामिल किए जाने वाले विभिन्न खाद्य समूहों की मात्रा के लिए हम नीचे सारणी पाँच को देख सकते हैं। अब नीचे सारणी यही आपका पाँच है, जिसे हम क्या करेंगे, देखेंगे। ये देखिए, ये भी किसके द्वारा है कि आईसीएमआर द्वारा है। विद्यालय पूर्व बच्चों से संतुलित आहार। क्या है? संतुलित आहार है है ना? अब देखिए यहाँ पे क्या बता रहा है कि पहला क्या है आपका? अनाज एवं मिलेट्स। मिलेट्स का मतलब होता है कि मोटे अनाज, उसी को कहा जा रहा है है ना? अनाज एवं मिलेट्स, मोटे अनाज जैसे देखिए ज्वार, बाजरा, रागी, टांगुन, वो शामा, कोदू जो भी है ना, ये सब आ जाएँगे, चना वगैरह ये सब, सॉरी चना तो दाल में आएगा, तो ये इसमें आ जाएँगे, जो कि एक से तीन वर्ष के। अब यहाँ क्या दिया है, मात्रा दिया है, ग्राम में दिया है। मात्रा और ग्राम में दिया है। अब यहाँ पे हम देखते हैं 120 ग्राम देना चाहिए, ठीक है ना। जो एक से तीन वर्ष का बच्चा है ना, उसे हमें अनाज अर्थात रोटी है, चावल है, ये सब चीजें जो भी देना चाहिए ना, 120 ग्राम देना चाहिए और उतना ही चार से छह वर्ष के बच्चों को भी देना चाहिए। बारह माह से देखिए शुरू किया है, चार से छह वर्ष के बच्चों को आता विद्यालय पूर्व बच्चे कहाँ तक होते हैं, छह वर्ष तक के ही होते हैं, तो यहाँ तक हमें देना चाहिए। अगला देखते हैं जो है दाल है। दालें कितना देना चाहिए, तीस ग्राम दाल देना चाहिए और पैंतालीस ग्राम दाल आप चार से छह वर्ष के बच्चे को देंगे। अगला देखते हैं कि दूध कितना देना चाहिए, दूध कितना देना चाहिए कि दूध 500 मिलीलीटर देना चाहिए और उतना ही इसमें भी देना चाहिए। चार से छह वर्ष का बच्चा है तो उसे भी दूध की खुराक तो हमें कम ही नहीं करना चाहिए, है ना। चौथा है, चौथा आपका क्या बता रहा है कि देखिए फल तथा सब्जियाँ, जड़ें तथा कंद, हर पत्ती हरी पत्ती वाली सब्जियाँ, अन्य सब्जियाँ, फल कितना देना चाहिए। अर्थात ये जो भी ग्रीन वेजिटेबल है, अन्य जो भी चीज़ आप खा रही हैं, शकरकंद है, जो भी चीज़ है, चुकंदर वगैरह, खीरे वूरे जो भी हैं, तो वो पचास पचास ग्राम देना चाहिए। पचास पचास ग्राम यहाँ हो गया और सौ ग्राम यहाँ हो गया, पचास ग्राम पचास ग्राम देना चाहिए और सौ ग्राम देना चाहिए, है ना। पांचवा है चीनी, घी, तेल, तो पच्चीस पच्चीस ग्राम चीनी और तीस ग्राम इसमें, क्योंकि वो कार्बोहाइड्रेट दे रहा है तो इसीलिए बता दिया गया। अब बीस बीस ग्राम तेल तथा पच्चीस ग्राम यहाँ पे देना चाहिए। सो आइए आगे देखते हैं। अब हम विद्यालय पूर्व बच्चे के लिए तीन आहार एवं दो अल्प आहार, क्या कह रहा है कि तीन आहार तीन आहार एवं दो अल्प आहार तैयार करेंगे। आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि अल्पाहार अल्पाहार स्नैक्स स्नैक्स क्यों? इसका कारण है विद्यालय पूर्व बच्चे के लिए तीनों आहारों को पर्याप्त मात्रा में खा पाना मुश्किल है। अतः आहारों के मध्य पौष्टिक अल्पाहार स्नैक्स जो कि क्या होके घर के बने होके, ठीक है ना, तभी ये पौष्टिक है। <laughs> यहाँ पे याद करिएगा कि पौष्टिक चीजें क्यों मेंशन किया गया है, है ना, पौष्टिक चीजों को क्यों यहाँ मेंशन किया गया है, क्यों? क्योंकि जो घर का आइटम बना होके, बाहर का तो कब तक नहीं पौष्टिक चीजें हो सकता है, ठीक है ना। पता नहीं कितने दिन का वो तेल यूज कर रहे हैं, कितने दिन का ब्रेड लिए हैं, देखते हैं ना, दो ही दिन के लिए ब्रेड हम इस्तेमाल कर सकते हैं, तीसरे दिन तो वो एक्सपायरी हो जाता है। तो उन्हीं चीज़ों को कहा जा रहा है। अगर हम कोई भी चीज़ बना रहे हैं या फिर पकौड़ी वगैरह हैं तो सबसे पहले तो तेल को ही ले लीजिए, कड़ाहा भर के वो तेल में छानते हैं और उसी तेल में डालते जाएंगे डालते जाएंगे, तो वो कतई नहीं होगा। घर पे आप स्नैक बनाइए, कुछ कोई भी चीज़ बनाइए, घर का क्या होता है, बेस्ट होता है। बच्चों को आवश्यक कैलोरी तथा पोषण तत्व प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त नए खाद्य पदार्थों इसके अतिरिक्त नए खाद्य पदार्थों को शुरू करने के लिए अल्पाहार अच्छा होता है। नए खाद्य पदार्थ, मान लीजिए बच्चा अगर छोटा है, सबसे पहले आप शुरू कर रहे हैं तो अल्पाहार आहार क्या होता है, अच्छा होता है उसके लिए, मतलब थोड़ा थोड़ा खिलाइए लेकिन टाइम टू अकॉर्डिंग खिलाइए। अल्पाहार स्कूल वाले टिफिन में भी भेजे जा सकते हैं। अब ये जो स्नैक वगैरह है हम टिफिन में भेज सकते हैं, क्योंकि बच्चा रोटी और पराठा तो जब छोटा है तो अभी खाता नहीं, तो हम स्नैक्स घर का अच्छा सा ब्रेड लें, दो गो ब्रेड लें, फिर उसमें आलू पनीर वगैरह प्याज कैप्सिकम काट के आप ऐसे बनाइए ना, कैप्सिकम काट के उसमें डाल लीजिए, प्याज कैप्सिकम आलू पनीर सारा एक ही साथ मैश कर लीजिए, ब्रेड पे लगाइए, केचप वगैरह का बिल्कुल मत इस्तेमाल करिए, ब्रेड पे लगाइए। उसमें अगर बच्चे को चीनी का फ्लेवर पसंद है तो हल्का सा चीनी डाल दीजिए, फिर घी से लगा के बटर से लगा के सेक दीजिए। बच्चे के टिफिन में एक नहीं दो दीजिए, बच्चा खाएगा, ये पौष्टिक होगा बच्चे के लिए, ठीक है ना। तो ऐसे स्नैक्स बनाइए घर पे। घर पे क्या करिए, बेसन बेसन के बेसन से संबंधित आलू के पकौड़ी बनाइए, उसमें तरह तरह के मसाले डाल दीजिए, टेस्टी लगेगा बच्चों को। अच्छा, बच्चा बच्चे को अगर तीखा लग रहा है तो उसमें भी हल्का सा आप चीनी का फ्लेवर डालिए ना, तो बहुत वो टेस्ट अलग सा आता है, अच्छा लगता है। मिर्चा भी डालिए और हल्का सा चीनी डालिए ना वो आलू वाली पकौड़ी में, तो वो टेस्ट बहुत अच्छा लगता है गरम चाय के साथ। खैर बच्चों की लंच लंच बॉक्स की बात हो रही है, तो वो बच्चों को दीजिए। इन्हीं चीज़ों को, उन चीज़ों को जो स्नैक्स में भर रही हैं उसी को आलू पराठा बनाइए, पनीर पराठा बनाइए, है ना, गोभी पराठा बनाइए। छोटा छोटा जब बना के देंगी ना, छोटा छोटा बना के देंगी, या फिर छोटा ही इतना ही छोटा बनाइए, फिर इसे चार पार्ट में काट के देंगी ना, तो बच्चा बहुत प्यार से खाएगा, बहुत उसे मन से खाएगा, है ना। बाकी केचप वगैरह का प्रयोग मैं तो बिल्कुल नहीं बताऊंगी। टिफिन में भे, भेजा जा सकते हैं। आइए हम स्थिति पर नज़र डालते हैं कि विश्लेषण करें कि हम विद्यालय पूर्व बच्चों के लिए अल्पाहार, स्नैक्स एवं आहारों की योजना किस प्रकार बनाएं। अब देखिए, हम मोमोज बनाने में क्या, कोई मोमोज बनाने में कोई कठिन काम नहीं है, वही आटा बनाइए आप, वो मैदे वाला आटा ना लीजिए, आटा गूंद लीजिए। फिर उसके बाद से क्या करिए, एक तरफ क्या करिए कि ये कैप्सिकम है, कैप्सिकम है, उसे क्या कहते हैं, बंद गोभी कहते हैं, हाँ कैप्सिकम है, और ये पत्ते वाली गोभी है, इसे दो गाजर लीजिए, सबको क्या करिए, घसने वाले वो उस पर घस दीजिए, सबको घसिए, एक ही बार मिर्ची और तेल का तड़का लगाइए, उसे डाल दीजिए। जब तक आप सब्जी बनाएंगे ये हो जाएगा। इसे बना के आप एक दिन पहले स्टोर भी कर सकती हैं। रोटी जैसा बेलिए, चार पार्ट में काटिए, उसे उसमें भरिए और भाप वाले में सेक दीजिए। बच्चे को वो भी लंच में दे सकती हैं, है ना। आटे से वो बना बच्चे के लिए पौष्टिक होगा, है। और बच्चे का लंच बॉक्स क्या होगा, अलग होगा, वो बोलेगा कि आज हम क्या लाए हैं, मोमोज लाए हैं, ठीक है ना। तो चार पीस दीजिए, वो बच्चा खाएगा तो क्या खा रहा है, कैप्सिकम है, उसमें पनीर है, जो भी आपको मन करे उसमें भर दीजिए, मतलब टुकड़े में कटा हुआ। अगर बच्चा पनीर वनीर ज़्यादा खा रहा है, पसंद कर रहा है, तो हर आइटम में थोड़ा पीस मसल के, चाहे जैसे भी मन करे, या फिर किसी उसे किसी भी शेप में काट के दे सकती हैं, है ना, ठीक है ना, या फिर मसली हुई कर दीजिए। तो ऐसे हम बच्चे को क्या करते हैं, पौष्टिक तत्व दे सकते हैं, जिससे बच्चा क्या हो सकता है, देखिए कितनी सुंदर गुड़िया दिखाई दे रही है, ये हेल्दी सी है ना। तो ऐसे बच्चे होते हैं ना, तो बहुत मन करता है कि पास बुलाएं और इसे थोड़ा खिला लें, ठीक है ना। तो स्नैक आहारों की योजना इस प्रकार है। कामकाजी माँ अपर्णा का एक चार वर्ष का बेटा राघव है। अब देखिए बता रहा है कि कामकाजी माँ का चार वर्ष का बेटा राघव, उसके लिए वह जो आहार बनाती है वह इस प्रकार है। सुबह का नाश्ता, अर्थात देखिए कि वो किस प्रकार बनाती हैं, है ना। तीन बादाम तथा पाँच से छह किशमिश के साथ दूध में पकाया गया गेहूं का दलिया और एक सेब। देखिए बहुत सुंदर नाश्ता है ऐसे, है ना। अब अब तो देखिए मार्केट में भी आ रहा है इस ये सब चीज़ें। आप तुरंत लाइए, दूध खौलाइए, उसमें डालिए। ये बहुत ज़्यादा हॉर्लिक्स हॉर्लिक्स और कॉम्प्लेन जो भी है ना, मैं तो मानती हूँ कि ये क्या, अगर आप दूध में मिला के देखिए और दूध को फिर दूस, दूसरे गिलास में ऐसे गिराइए ना, तो देखिए नीचे चीनी चीनी बैठा होता है, ठीक है ना। ये क्या चॉकलेट ही दिए जा रहा है बच्चों को, तो ये सब चीज़ें फ़ायदेमंद नहीं है। ये देखिए कितने बेस्ट चीज़ है, बेस्ट चीज़ है। इन चीज़ों को अपने बच्चों को दीजिए, ठीक है ना। हाँ, कभी कभी हम दे दिए, चार दिन पे, पाँच दिन पे हॉर्लिक्स दे दिए, कॉम्प्लेन दे दिए, लेकिन डेली का इसे अपने वे में मत लाइए, ये भी खराब करता है, ठीक है ना। आगे देखिए पाँच से छः, ये बेस्ट चीज़ है। स्कूल टिफिन, अब स्कूल के लिए वो क्या फिर बना रही हैं, सुबह का तो ये दे दी स्कूल के लिए। अब ये नहीं है कि आप इसी को दीजिए, ठीक है ना। दाल रख दी, दाल रोटी दे दी, दाल के साथ आप सब्जी की लौकी है तो उसे उसमें मैश करके बच्चे को खिला दी, बच्चे को खिला के तो स्कूल भेज दी। टिफिन के लिए आपने ऊपर देखा कि स्नैक, बिना स्नैक के बच्चे बच्चे ना ही लौकी की सब्जी रोटी खाएंगे, ना ही पराठा के साथ खाएंगे, ठीक है ना। अब स्कूल टिफिन देखिए कि क्या देते हैं। इसमें मसले हुए उबले अंडे के साथ दो दो बड़े सैंडविच। बहुत कम लोग ये इन चीज़ों का प्रयोग करेंगे इसे स्कूल के लिए, खैर करते भी होंगे। बाकी देखिए बड़े सैंडविच, हम सैंडविच जिस प्रकार से हम आपको बताए हैं वो दे रहे हैं, क्योंकि इसे हम कहते हैं विद्या का मंदिर, ठीक है ना। तो अगर हम घर पे इसे खिलाएं, भाई बच्चे को हमें पौष्टिक आहार देना ही है, तो हम स्कूल में ना देके हम घर पे खिला लें, ठीक है ना। तो कद्दूकस किया हुआ गाजर, अब वही जो हम बोले हैं कद्दूकस किया हुआ गाजर कह रही हैं, चटनी कह रही हैं, जो जो आप सॉस का प्रयोग करती हैं ना, बिल्कुल ना करिए, बिल्कुल ना करिए। सॉस के लिए तो मैं बिल्कुल भी नहीं, मैं तो अपने घर में आने नहीं देती हूँ सॉस को, क्योंकि अब देखिए थोड़ी सी तेल डाली, मिर्चा डाली, उसमें घी डालिए, टमाटर डालिए, लाल मिर्च डालिए, या फिर हरी मिर्च खाती है हरी मिर्च डालिए, अदरक डालिए, लहसुन डालिए, दो चार कली डालिए, ये सब तो क्या है, औषधि है, और अदरक डालिए। इन चीज़ों को अच्छी तरह पकाइए, पक जाए तो इसमें गुड़ डालिए। क्या चीज़ डालिए, गुड़। गुड़ डाल दी और इसे अच्छे से फिर उसके बाद से निकाल लीजिए, मिक्सी में पीसिए, एक बार टेस्ट करिए, देखिए कितना सुंदर फ्लेवर का ये आपका खुद ही का घर का केचप बन जाता है, ठीक है ना। उसमें प्याज से, हाँ प्याज से तड़का लगा के इसे बनाइए। अगर आप उसे नहीं खाती हैं तो प्याज लहसुन का प्रयोग ना करिए, लेकिन अदरक है, बाकी अदर चीज़ों को अगर उससे भी बनाइए ना तो देखिए बहुत टेस्टी ये क्या बनता है, केचप बन गया। इसी को बच्चों को बच्चों के सैंडविच में लगाइए, देखिए बच्चे अदरक का भी अदरक भी खा ले रहा है, गुड़ भी खा ले रहा है, उसके साथ अगर लहसुन की कली आप डाली है तो वो भी है, ऑनियन भी है, कितना अच्छा चीज़ पा रहा है। ना कि वो पैकिंग किया हुआ कितने दिन का पता नहीं कैसे टमाटर को वो किया जाता है, उसमें भाई केमिकल डाला जाता है तभी तो वो सही रहता है। उसका एक एक्सपायरी डेट होता है, एक सही डेट होता है, तो क्यों होता है? और हम इसे बनाते हैं चार दिन के लिए, क्या दो ही दिन में ऐसे ऐसे हमारे केचप खत्म हो जाते हैं और कितना वेस्ट होता है। इसी तरीके से आप ग्रीन चटनी बनाइए, तो घर का चीज़ उपयोग करिए बस। जूस। दोपहर का भोजन अब देखिए क्या है, जिसमें उनके लिए तैयार तैयार करके रखा और पालक चावल पालक चावल, दही, उबले हुए चने एवं टमाटर की चा, की चाट, ठीक है ना। बहुत मस्त लग रहा है, खुद ही एक लालित सा लग रहा है। तो ऐसे हम अपने बच्चों को पौष्टिक आहार दें तो कहाँ बच्चे पिछड़ेंगे, आगे ही रहेंगे। तथा शाम का देखिए कि क्या दिया जा रहा है। शाम के अल्पाहार के लिए दूध का शेक दूध का शेक, उसकी पसंद का स्नैक, थोड़ी सी मूंगफली देने की योजना बना रही थी। मूंगफली देने की योजना बना रही थी। आप जानते हैं ना कि मूंगफली क्या है, बहुत ही अच्छा प्रोटीन का सोर्स है, है ना। तो इसे मूंगफली देने का योजना, मूंगफली की जगह आप कुछ भी दीजिए, मूंगफली दीजिए, ड्राई फ्रूट दीजिए, वो मखाना दे दीजिए, जो भी बच्चे खाना चाहे, चना है, भुना चना है, उबला चना है, या फिर वो आखे वाला चना है, जो भी दीजिए बच्चों को, ठीक है ना, तो दीजिए। रात्रि के भोजन के लिए दाल, चिकन, चपाती, रात्रि के बाद हम रात में ये सब चीज़ें लेते हैं। खैर जो खाता है, जो नहीं खाता है उसके लिए वो वैसे समझे कि चपाती तथा एक पकाई गई मौसमी सब्जी मौसमी सब्जी। और देखिए ध्यान दीजिएगा कि हमेशा दिखावे का काम नहीं होना चाहिए खाने के बीच में। हम कहा जाता है कहीं कहीं, ये मैं अपने पास से बता रही हूँ कि वस्त्र तो हमें दूसरे के दूसरे के अच्छे दिखने के तौर पे भी हमें वस्त्र पहनना चाहिए, लेकिन भोजन सदैव अपने मन का ही खाना चाहिए, ठीक है ना। भोजन दूसरे के मन का नहीं खाना। और देखिए भोजन का क्या खासियत होता है कि मौसमी मौसमी फल और सब्जी को खाएं ना, हम कितना भी खाएं वो कहीं भी खराब नहीं करेगा, बेस्ट रहेगा हमारे लिए, बहुत ही फायदेमंद करेगा मौसमी फलों को और मौसमी सब्जियों को। ये नहीं कि अब दिखावे के वजह से उस समय का मटर हम इस समय स्टोर किया हुआ मटर बहुत ज़्यादा उसे इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना। अब ठंडियों के मटर को हम जो खाएंगे वो हमारे लिए बहुत ही, गोभी हुआ, गोभी मान लीजिए कि तब का हम खा रहे हैं, हाँ बन रहा है आजकल, उसकी बात नहीं है, लेकिन उस टाइम पे देखते हैं ना डेली सब्जी में पड़ जाता है, डेली सब्जी में, तो वो फायदेमंद है। अब गोभी उस समय का हम खाते हैं ठंडियों का, तो गर्मियों का गोभी वो फायदा नहीं कर सकता, नहीं, बहुत ही केमिकल द्वारा होके उगाया जाता है वो, ठीक है ना। तो उसी को कहा गया है। ग्रामीण बच्चों को दिए जाने वाले अल्पाहार में प्रायः मुरुक्कू, लड्डू, उपमा, मट्ठी, चुरुटू जैसे सामान शामिल होते हैं। चूँकि ये प्राय पारंपरिक रूप से निर्मित होते हैं, अतः ये पौष्टिक होते हैं। अब देखिए, पारंपरिक रूप से बने हुए हैं, लड्डू मेवे मखाने द्वारा बने हुए हैं, सारी प्रकार के क्या है, ये मिठाइयाँ हैं, तो आपको क्या होगा, ये पौष्टिक ही रहेगा। किंतु इनमें वसा तथा शर्करा का प्रचुर मात्रा समृद्ध होता है। ग्रामीण बच्चों को अत्यधिक सक्रिय होने के कारण उनकी ऊर्जा आवश्यकता बढ़ जाती है और इसीलिए उनकी इस जरूरतों के अनुसार पर्याप्त कैलोरी देने के लिए अल्पाहार स्नैक्स लाभदायक हो सकता है, ठीक है ना। तो आशा करती हूँ आप लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट अगले क्लास में हम ये देखेंगे कम लागत वाले अल्पाहार स्नैक के कुछ उदाहरण, ठीक है ना, कि कल कम लागत वाले अल्पाहार स्नैक्स कैसे हम बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आप लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर सब्सक्राइब करिए। मेरे बोलने के पहले आप सभी लोग खुद ही जान जाते होंगे कि मैम क्या बोलने वाली हैं। So friends, bye bye, next class में मिलते हैं।